आज पहला दिन है और ये जो क्लास शुरू हो रहा है ये क्लास है प्रीचर्स ट्रेनिंग अर्था आप जितने भी भक्त अटेंड कर रहा है वो प्रीचर्स बनेंगे आज से ही बन जाएंगे उसमें एक गुण होना चाहिए सिर्फ वो भक्त होने चाहिए और एक गुण होना चाहिए वो है प्रीचिंग करने की इच्छा बस यदि प्रीचिंग करने की इच्छा है तो बाकी सारा कारिया मैं सिखा दूगी और आप कर लीजीगा बहुत आराम से कर लीजीगा तो प्रीचिंग कई प्रकार की होती है एक होता है कि हम व्यास असन पर बैट करके और प्रॉपर क्लास देते हैं 45 मिनिट्स का एक गंटे का डेड़ गंटे का जैसा हमको समय परिस्थिति काल के अनुसाद और एक होता है one to one preaching यानि हम जिससे मिलते हैं बात करते हैं हो सकता हमारा रिष्टेदार हो friend हो घर का कोई member हो और उसको हम preach करते हैं preach करने का मतलब है भगवान के बारे में कुछ बतान प्रचार करना तो जो व्यक्ति इस संस्था में इस कौन में या कोई भी धार्मिक संस्था में इतने लंबे समय से रह रहा हो उसको कृष्ण के बारे में तो अवश्य पता है ऐसी बात नहीं है कि उसे कुछ भी नहीं पता है उसे पता है पर problem कहां आ रही है हम क्या बोलें कैसे बोलें जीजख हो रही है बस जीजख निकालना है और उसको पता तो सब कुछ है तो व्यासासन पर बैठ करके लेक्चर देना भी मुश्किल नहीं है परन्तु उसमें थोड़ा सा practice लगता है लेकिन जो one-to-one preaching है वो तो आप अभी तुरत शुरू कर सकते हैं और व्यासासन वाला भी शुरू कर सकते हैं परन्तु उसके लिए आप शुरू में छोटा सा ग्रूप लेके शुरू करेंगे और बाद में बढ़ा हो जाएगा तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि preacher का मतलब है भगवान के बारे में कुछ बताना लोगों को जो भी हमारे सामने आता है उसको कुछ बताना और वो आप सब कर रहे हैं आप लोग already preacher है ठीक है उसको system थोड़ा systematic बनाना है बस तो systematic बनाने के लिए हमको अगर हमें preacher बनना है तो हमें studies करने होंगे अध्यन करना होगा और notes बनाने होंगे क्योंकि हम जब कहीं कुछ बोलने चाहेंगे तो हमारा एक base होना चाहिए और वो base scriptures के आधार पर होना चाहिए यदि आप किसी की बोली हुई बात सुनेंगे जो प्रवचन सुनते हैं आप YouTube पर कहीं पर भी किसी का भी तो वो आपको help करेगा अवश्य परन्तु आपका जो शास्त्र है उसके आधार पर preaching होगी वो जो बाहर का help है ना वो थोड़ा बहुत percentage काम करेगा शास्त्र जो है वो कैसा है आप जैसे बोलना शुरू करेंगे आपको वो शास्त्र याद आईगी आपको confirm नहीं करना है कि गलत है कि सही है क्योंकि वो तो सही ही है इसलिए हमेशा studies जो होगा वो किसी ग्रंथ के उपर होगा उस तक के आधार पर ही हमारी preaching होगी preaching सुने सुनाए बातों के उपर नहीं होगी वो जमाना था जिस समय लिखित नहीं हुआ करता था और शुरूती चलता था रिशी मुनी बोलते थे और सामने वाला जो सुनने वाला वो catch करता था फिर वो सुनाता था अभी तो ग्रंथ है लिखित ग्रंथ है तो लिखित ग्रंथ के उपर preparation होगी तयारी होगी अब दो चीज़े होती है प्रीच करने के लिए एक होता है कथा भगवान कृष्ण की लीला भगवान राम की लीला भगवान के भक्तों की लीला दो-चार भक्तों के बीच में भी लीला होती है और भगवान से डिरेक्टली भी लीला होती है भगवान और भगवान के भक्तों तो इन सब लीलाओं का जो भी है ग्रंथों में वर्नन उन सारे ग्रंथों से कथाओं को आप ले सकते हैं और दूसरा होता है तत्वग्यान तत्वग्यान और कथा दोनों चाहिए दोनों में से एक होगा तो आनंद नहीं आएगा जैसे यदि आप सिर्फ कथा बता रहे हैं पर वो कथा का निचोड क्या है पता नहीं है उससे शिक्षा क्या मिल रही है पता नहीं है जिसको आप समझ उसे आप क्या शिक्षा देने का प्रयास कर रहे हैं, क्या मेसेज कनवे कर रहे हैं, ये पता नहीं है, तो वो शिक्षा क्या हो जाएगी, इधर से सुने, इधर से निकला कोई improvement नहीं, लेकिन जब हम कथा को बोलते हैं और साथ में तत्वग्यान भी देते हैं, तब वो कथा स सार्थक हो जाती है, तो तत्वग्यान हमें कहां से मिलता है, तत्वग्यान भी हमें शास्त्रों से ही मिलता है, और सबसे ज़्यादा तत्वग्यान हमें शिमत भगवत गीता से मिलता है, उसके बाद जो वर्तमान आचारियों के शास्त्र हैं, जो शिमत भगवत गीता, शि लिखित ग्रंथ, सनातन गोस्वामी के लिखित ग्रंथ, इन ग्रंथों से भी हमें तत्वग्यान मिलता है, तत्वग्यान भी हमको सीखना है और कथा भी हमको सीखना है, दोनों को मिला करके हम प्रवचन देंगे या प्रचार करेंगे, चेताने महाप्रभु ने कहा है जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश आमार आज्याय गुरु होया तारो एई देश और मैंने जो ये शुरू किया है कारेकरम इसलिए क्योंकि हमारे गुरु महराज परम पूज्य श्रीलग गोपाल कृष्ण गोस्वामी महराज ने चि माप्राज जी मैं अब प्रेचर्स बनाने की कोशिश कर रहा है इसलिए मैंने स्पेशल यह शुरू किया है तो आप जब प्रीचिंग सीखेंगे तो आपको लेकर मैं गुरु महराज को मिलवाने जाओंगी इंट्रोड्यूस कराने जाओंगी कि ये सब माता जी और प्रभ क्या कर रहे हैं तो आभी हम शुरू करते हैं आप सब लोग अपने अपने नोट बुक्स को निकालिए भगवत गीता को निकालिए और पहले हम तत्व ग्यान सीखेंगे थोड़ा सा हमने आप लोगों को श्लोका काफी सिखा दिया है तो उसमें जब हम श्लोका सिखा रहे हैं तो सिर्फ श्लोका के उपर फोकस है अभी मैं आपको सिखाती हूं कि वो श्लोका का यूज कहा है ठीक है एक तो होता है कि जब आप एक्सपर्ट बन जाएंगे प्रीचर इक्सपर्ट प्रीचर बन जाएंगे तो प्रीचिंग जो है वो पूरे जीवन सिखना होता है वो कोई ऐसा नहीं कि आज सीखे काम खतम जैसे डॉक्टर्स पूरे जीवन पढ़ते हैं वैसे प्रीचर्स को भी पूरे जीवन अपने आपको इंप्रोव करना होता है तो आज आप सीखेंगे तो वही श्लोका डिफरेंट दिखाई देगा और अलग आपको समझ में आएगा दस साल के बाद वही श्लोका अलग समझ म पहले आपने श्लोका सीखा परंतु अब आप सीखेंगे कि उस श्लोका में तत्वग्यान क्या है ठीक है आत्मा के बारे में आप सुने हैं आत्मा में अनेको गुण है तो आपको एक टॉपिक मिला है कहीं कि आप आत्मा के बारे में बताईए ठीक है तो आज हम आत्मा के बारे में कुछ चीज़ें सीखेंगे सब कुछ तो नहीं सीख सकते वो तो बहुत बड़ा है कुछ चीज़ें आत्मा के बारे में हम अभी सीखेंगे जैसे पहला स्लोग हम ले रहें बहुत सबसे सिंपल जो है वही मैं अभी आपको सिखाऊगी difficult वाला बाद में तो पहला स्लोक जो हम ले रहे हैं वो 2.23 भगवत गीता भगवत गीता 2.23 नमबर जो स्लोक है वो आत्मा के बारे में पूर्ण ग्यान है मतलब पूरा का पूरा आत्मा के बारे में ही बताया गया और कुछ भी नहीं है श्लोका है नैनम चिंदन ति शस्त्राणी नैनम दहती पाव कह न चैनम कलेदयन त्यापो न शोशयती मारूत है तो आत्मा के गुण ऐसा आप नाम लिख सकते हैं अपने नोट बुक में आत्मा के गुण ठीक है आत्मा के गुण में पहला जो आपको श्लोक लिखना है वो श्लोक नमबर 2.23 लिखना है इच्छा हो तो श्लोक कॉपी कर सकते हैं अगर नहीं इच्छा हो गैप छोड़ दीजिए बाद में कॉपी कर सकते हैं अब इसका मीनिंग हम देखते हैं मीनिंग है यह आत्मा न तो कभी किसी शस्त्र द्वारा खंड खंड किया जा सकता है न अगनी द्वारा जलाया जा सकता है न जल द्वारा भिगोया जा सकता है ना वायू द्वारा सुखाया जा सकता है चार गुण आपने आत्मा के देखे एक शलोक में ये चार वान टू थ्री फोर चार पॉइंट आपको पता चल गया आत्मा के बारे में क्या आत्मा को शस्त्रों के द्वारा काटा नहीं जा सकता खंड खंड नहीं किया जा सकता दूसरा आग के द्वारा आत्मा को जलाया नहीं जा सकता तीसरा जल के द्वारा आत्मा को गीला नहीं किया जा सकता चौथा वायू के द्वारा आत्मा को सुखाया नहीं जा सकता अब ये सारी बातें आप पहले से जानते हैं मैंने कुछ नया नहीं सिखाया है परन्तु दिमाग में जैसे आत्मा शब्द आया ये क्लिक करना चाहिए कि आत्मा में ये चार गुण है आत्मा को शस्त्रों से काटा नहीं जा सकता आग से जलाया नहीं जा सकता पानी से गीला नहीं किया जा सकता ये चार गुण आत्मा के हैं हिंदी भाषा में, इंगलिश भाषा में, मराठी भाषा में किसी भी भाषा में आप ये चार गुण लिख लेजिए अगर अभी नहीं लिख पाते हैं तो बाद में लिख लेजिए श्लोक संख्या मालूम है परपोर्ट से मैंने बताया है अब हम इसके परपोर्ट में अभी नहीं जाएंगे अब हम देखेंगे इसके बाद का तुरत के बाद का श्लोक 2.23 2.23 है अच्छेद्यो आयम, अदाहयो आयम, अक्लेद्यो, अशोश्य, एवच्च नित्यह, सर्वगतह, स्थानू, अच्छलो, अयम, सनातनह तो पहले भगवान ने बताया कि आत्मा को इन चार चीजों से नश्ट नहीं किया जा सकता पानी से, आग से, शस्त्र से, और वायू से ठीक है, यह चार नाम बताये भगवान ने, यह चार चीजों से इसको समाप्त नहीं किया जा सकता तो हमें लग सकता है न, कि हो सकता है, पानी में नहीं घुलनशील हो पेट्रोल में घुल जाए ऐसा हो सकता है हो सकता है साधारन अगनी से ना जले लेजर रेज से जल जाए ऐसा हो सकता है इसलिए भगवान तुरत अगले श्लोक में कहते हैं अच छेद दियो अर्थात किसी चीज से इसमें छेद नहीं किया जा सकता किसी चीज से इसको खंडित नहीं किया जा सकता अच्छेद्यो अदाहियो अगनी से नहीं जलाया जा सकता ये नहीं किसी चीज से नहीं जलाया जा सकता अक्लेद्यो पानी से नहीं गुलाया जा सकता इतना काफी नहीं है अगुलनशील है ये किसी चीज में घुल नहीं सकते हैं इसको और शोश्यो हवा से नहीं सुखाया जा सकता ऐसी बात भी नहीं है किसी चीज से इसको सुखाया नहीं जा सकता तो ये चार गुन और आ गए आत्मा के चार पहले आपने लिखे चार और आ गए क्या कि आत्मा को किसी भी चीज से सुखाया नहीं जा सकता किसी भी चीज से जलाया नहीं जा सकता किसी भी चीज से काटा नहीं जा सकता किसी भी चीज से गीला नहीं किया जा सकता तो इसी लिए इसके लिए चार शब्द हो गए क्या-क्या अगुलनशील, अदाहिय, अशोश्य जरूत नहीं है संस्कृत के शब्द बोलने की अपनी भाषा में आपने लिख दिया तो भी काफी है कि इसे घोला नहीं जा सकता, जलाया नहीं जा सकता खंडित नहीं किया जा सकता सुखाया नहीं जा सकता हो गया किसी भी चीज से किसी भी चीज से नहीं तो ये चार गुन और चार गुन आठ गुन आपको मालूम हो गए अब दूसरे लाइन में भगवान कह रहे हैं नित्यह सर्वगतह स्थानुह अचलह सनातनह पांच और गुन है क्या क्या ये नित्य है अर्था शाश्वत है इसका न बिगिनिंग है न एंड है ये शाश्वत है सर्वव्यापी है हर जगह रहता है यह हर जगह आत्मा है प्रभुपाद बताते हैं कि हर जगह मिट्टी के नीचे पत्थर के पहाड में भी अलग-अलग दो-चार पत्थरों के बीच में आत्मा है अकाश में भी जीवात्मा है, दूसरे ग्रहों पर नक्षत्रों पर भी जीवात्मा है, तो सर्व abyápi है, उसके बाद अविकारी है, अविकारी, बतलब अव, परिवरतनी है, इसको बदला नहीं जा सकता, इसका जो सुरूप है वही रहेगा, किसी भी तरीके से इसको बदला नहीं जा सकता ठीक है अविकारी स्थिर ये क्या है ये स्थिर है स्थिर को कहा जाता यहाँ पर कहा जा रहा है अचल अचलह स्थिर है और सदैव एक सा रहने वाला है सनातन सनातन किसको कहते हैं जो कभी चेंज नहीं होता है जो इटर्नल है जो शुरू से लेकि आज तक वैसा का वैसा ही है और या तो आप कह सकते हैं जैसे उसमें बताया है न परिवर्तन नहीं होता है वैसा ही सनातन यानि परिवर्तन नहीं होता है नित्य है थोड़ा थोड़ा अलग है सशब्द पर मतलब मिलता जूलता हुआ है तो इसको अगर देखना चाहते हैं और अच्छे से तो आप घर में बैठके इसको अर्थ को भी देख सकते हैं और क्लियर हो जाएगा तो ये गुण हो गए आत्मा के और पांच गुण तो कुल मिला के आठ और पांच आठ और पांच तेरा गुण हो गए ठीक है ना रभुपाद ने इसका जादा बड़ा नहीं दिया है परपोट इतना ही परपोट दिया है छोटा सा परपोट है इसका तो ये जो शब्द है ये सारे शब्द अब देखिए अब आपको आत्मा के बारे में थोड़ी जानकारी मिली है सिर्फ दो स्लोकों से जादा स्लोक ने लिये हैं मैंने सिर्फ दो स्लोक लिये तो दो स्लोकों से आपको आत्मा के बारे में कुछ जानकारी मिली है और जानकारी और स्लोकों से मिलेगी अब यदि मैं आपसे बोलूं कि माता जी आप पांच मिनट आत्मा के उपर बोलिए तो क्या आप बोल सकते हैं स्पीकर आउन करिए माता जी प्रभू जी जो भी है स्पीकर आउन करिए आत्मा के बारे में बोलिए बीना देखे माता जी आत्मा का कुछ पहले पीछे नहीं डरिये नहीं जो याद है वो बोलिए आत्मा को का जो शास्त्रों में वर्णन है उसके हिसाब से आत्मा को ना कभी काटा जा सकता है ना कभी उसको जलाया जा सकता है ना उसको पानी से भिगोया जा सकता है गीला किया जा सकता है और ना वायू के दारा उसको सुखाया जा सकता है ना उसको काटा जा सकता है वो अगुलन शील है उसको घुला भी नहीं जा सकता है और किसी चीज़ से मतलब खंडित नहीं किया जा सकता है इसको और नहीं इसको सुखाया जा सकता है और आत्मा शाश्वत है सर्व्यापी है अभिकारी है और उसके लवस फिर है सनातन है और नित्य है तो आप तो बढ़ गया प्रीचर तो आप सिर्फ पांच मिनट की ट्रेइनिंग पर आपने इतना बोला अभी तो बहुत कुछ बाकी है तो देखा आप बोल सकते हैं आत्मा के उपर आप थोड़ा साजस्ट मैंने टच किया है मैंने कुछ ज़्यादा सिखाया नहीं है पर आप आत्मा टॉपिक के उपर इतना बोल पा रहे हैं मतलब यदि आप नोट्स बनाएंगे तो आप धीरे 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 हर टॉपिक पे बोल पाएंगे ठीक है तो मैंने स्टार्ट किया आत्मा से क्योंकि भगवान ने भी आत्मा से स्टार्ट किया था और उसमें सिर्फ दो स्लोग लिए है इसमें और बहुँआ ज़्यादा श्लोग है तो मैं चाहूंगी कि और जितने भागते हैं सब ट्राई करें कि जितना मैंने सिखा है उसमें से जितना पॉइंट आ बोल सकते हैं बोलिए अरे कृष्णा मातर जी देंड़त ना मातर जी मैंने अभी से जॉइन किया है लेकिन ये श्लोक के लिए है कि मातर जी 2.20 का अभी जो जो बाद में जॉइन किया है जो बाद में जॉइन किया है वो कुछ नहीं कर सकते हैं सिर्फ सुन सकते हैं जो शुरू में जॉइन किया है उसमें से कोई भक्त बोलेंगे अरे कृष्णा ज Vä daher जा सकता हे जॉइन किया जुएज किसी चाओर ये मिल भी नहीं जॉइंस किया जा सकता प्यानप ज़ैज को झाल नहीं कर शकते हैं वायू एक द्वारा सुक्याय नहीं जा सकता और किसी चीचेल वह immersed pela है किया जा सकता और किसी चीज से जलाय भी नहीं जा सकता सुखाय नहीं जा सकता और किसी चीज से और भी गिला भी नहीं मतलब गुलंचिल गुलंचिल भी नहीं खंडीत नहीं सुखाय नहीं जा सकता जलाय नहीं जा सकता आत्मा शाश्वत हैं सर्वव्यापी हैं अविकारी है वररिवर इतमीय है वेरी गुड़ वेरी गुड़ मेड़ियो ल१ूज आत्म के फेरा गुड़ वेरी गुड़ और कौंड बतबोलना चाहते है अरे खुड़्या मतीजी डंडवत येस आत्म जो है सनातन है जो अनंतकाल से है तो फिर अत्म को कभी हम like it can never be cut into pieces right by any weapon और पिर कभी अगनी से can never be burn by fire और पानी से moist गीला नहीं कर, it can never be moist by water or withered by the wind right then then it it is unbreakable yes also it is insoluble hmm then then what it is it is everlasting yes it is atma is everywhere unchangeable and immovable yes very good को यह और भक्ति करेंगे करेंगे मांद जी मातरी यहां दो स्लोग से यह सीखा है पहले स्लोग में यह बताया है भगवान ने की आत्मा की चार गुन पहले बताए है जो सबसे पहले बताया आत्मा से जलाय करें जासकता और आत्मा को अगर यह जासकता है। और दूसरी शोक में यह बताया है भगवान में कि आत्मा जो है अखंडित है और अगुलनिया है। it is insoluble, it cannot be dissolved, then आत्मा को जलाय नहीं जासता है, और सुखाय नहीं जासता है, and आत्मा जो है शाष्वत है, it is everlasting, it doesn't have a beginning and it doesn't have an end also, आत्मा सर्वव्यापी है, अविकारी है, और स्थिर है, और सदेव एक साही रहने वाला है, it is inchangeable, it cannot be changed. very good, very good, आप सब preacher बन गए, और कौन-कौन बचे है, जिनको बताना पड़ेगा सब को, क्योंकि आप सब यहाँ है, तो ऐसे नहीं बाठना है, बोलना है, चाहे, चाहे एक सब्सक्राइब देदाइब आपने कि आपके गोन जिसमें चार गोन आत्मा को जल आया नहीं जा सकता, आत्मा को सुखाया सकता है जले द्सालां और काता है और उसके अलावा आतमाको किसीबी चीजसे स्थिभाय जलाया घ्लाव आर थी नहीं कि या सकता है आत्मा शास्वते और इसे बहत लानिंज सकता है इस कर solid हम एक सी रहने वालि से आताने कभी चैंज नहीं होती, वेरी गुड, वेरी गुड, और और कोई जो बच गए है, रेनुका, आपको समय पर आना है, समय पर जो जॉइन नहीं करेंगे, उनको सिफ सुनना है, वो बोलनी सकते हैं, जो समय पर जॉइन करेंगे, पूरा सुनेंगे, उनको समझ में आएगा, तो नेक्स्ट क्लास से आपको यार सखना है, ठीक है, हिमानी, you want to say something? अरे क्रिशन के अरे क्रिशन के लिए पढ़ा, जाता है, आपको यार सखना है, तेवी सूष्लोप में आत्मा के बारे में बताया है, आत्मा कभी अज़ता दूवरा काटी नहीं जा सकती, अग उलनशील है, अख अखंडी पे, उसे जलाया नहीं जा सकता, हवा के दौरा उसे सुखाया ली जाता है, आत्मा निटे है, आत्मा सर्व अग्याती है, और वह अपरिवर्थनी है, आत्मा सन्को निटे है, तो सब्लों का हो गया या कुछ बाकी भी है, मातर जी मुझे श्लोक संक्या बता है न, श्लोक संक्या, 23 and 24, 2.23 and 24, अब हम पढ़ेंगे कथा, माता जी, I have a question, tell, सर्व अभ्यापी को कैसे explain करो माता जी, देखो प्रभुपाद, पहले हमें कोई भी चीज को जानना है, तो प्रभुपाद के परपोट को पढ़ना है, तो प्रभुपाद को पढ़ना है, तो प्रभुपाद के परपोट को परपोट में नहीं मिलेगा, तो फिर अपना सोचना है, या कुछ करना है, तो प्रभुपाद के परपोट में लिखा है, कि आत्मा, इसमें संदेह नहीं कि आत्मा सूर्य लोक में भी उप्युक्त प्राणी निवास करते हैं, यदि सूर्य लोक निर्जन हो, तो सर्व पी, ओके लास्ट टू लाइंस, यू कन सी, लास्ट प्रभुपाद क्या रहा है, सर्व व्यापी का मतलब है, आत्मा हर जगह है, सूर्य लोक में भी है, और एक्स्प्लें करते हैं, मैंने पताया था, आत्मा पहाड के पत्थरों के बीच में भी है, पानी में भी है, जमीन मिट्टी के नीचे भी बीच बीच में है, अनेकों जो उपर प्लैनेट सें, उसमें भी है, तो सर्व गता का मतलब है, आत्मा सब जगह विद्यमान है, सर्व गता, सर्व व्यापी, सेन, ओके, ओके, तो अब हम पढ़ेंगे, ये दो आपको नोट्स बनाने हैं, याद रख से पूछू, आपके पार्स, नोट्स रेडी रहना चाहिए, दो श्लोका, और दो श्लोका में कितने आत्मा के गुण है, लिखना है आपको, अभी हमको तत्व ग्यान के साथ साथ कतावी सीखनी है, क्योंकि कता के बिना पूरी नहीं होती है शिक्षा, क्योंकि ये तो सब रिशी मुनी नहीं है, साधाराण जनता है, घर ग्रहस्ती वाले लोग है, इनको कता अच्छा लगता है, तो कता हमेशा आना ही चाहिए, प्र या preacher को, तो अभी हमने कृष्णा बुक लिया है, पर कोई भी बुक ले सकते हैं, तो जैसे कृष्णा बुक है, तो कृष्णा बुक में जो सबसे आसान कथा आपको लगती हो, जिसके बारे में पहले से ही आपको कुछ मालूम है, इतने सालों आप सुन रहे हैं, सुन रहें क कथा, तो आपको पहले से ही कुछ मालूम है उस कथा के बारे में, वैसा कथा आप पकड़िएगा, आप उस कथा को खोल के पढ़िएगा, जैसे मैंने एकदम साधारन कथा ली है, जो आप सबको पता है, पूतना का वद, अब पूतना वद की कथा हर भक्त को पता है, पहले पाद का तत्वग्यान भी चलता है साथ साथ में और स्टोरी भी चलती है कथा में स्टोरी और तत्वग्यान दोनों रहता हैं आवाज वदी किसी के माइक से आ रहा है तो म्यूट करिए जब मैं आप से पूछूंगी तब आप माइक ओन करिएगा तो हमने साधारन सिंपल कथा ली है पूतनावद जो कथा आप साब को पता है तो जब आपको कहीं बोलने का मौका मिले कि भगवान की कृपा से आज आपको कहीं बोलना है ठीक है तो आपको कहीं बोलना है तो आपको ऐसी कथा चुननी है जो बहुत सिंपल हो जो आपको आधे से ज़्यादा कथा आपको पहले से मालूम हो वो कथा लेनी है ऐसी कथा नही देंगे जो किसी को पहले से नहीं पता है वो बताना नहीं ये न्या preacher नहीं कर सकता है तो नय प्रीचर को हमेशा वो story लेनी है जो सबको पता है पहला point हो गया दूसरा point जब आप प्रवचन देने जाते हैं कहीं कुछ बोलने जाते हैं कभी भी आप किसी की नकल मत करिए, है ना, वो प्रवचन करता बहुत famous है, वो बहुत हसाता है, वो बहुत अलग तरीके से बात करता है, तो उसको थोड़ा कॉपी कर लेंगे, उसको थोड़ा कॉपी कर लेंगे, नई, आप जैसे हैं, वैसे ही रहें, और उसमें ही लोग आपको पसंद करेंगे जिनको लोग आलरेडी पसंद कर रहे हैं उनको तो बहुत सुन चुके हैं पर आपको पसंद करेंगे क्योंकि आप में कुछ विशेष्टा है अलग प्रकार की इसलिए किसी को कॉपी नहीं करना है कथा पढ़ेंगे एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार उसमें जो जो चीज अच्छा लगा उसको अंडरलाइन कर देंगे ये बहुत दिल को छू रहा है इसको अंडरलाइन कर देंगे तीन, चार बार, पाँच बार पढ़ लेंगे अगर कथा दो घंटे की है तो आपको इसमें से हो सकता है 15 मिनट का याद रहे 20 मिनट का याद रहे चिंता की कोई बात नहीं है कथा शुरू से अंत तक उसी फ्लो में जाएगी ऐसा भी नहीं होगा हो सकता है आप आगे का पीछे पीछे का आगे कर दें उसमें भी कोई चिंता की बात नहीं है आपको सिर्फ कथा सुनानी है जितना पार्ट मालूम है उतना ही पार्ट सुनाना है ये आपको याद रखना है कथा लेनी है, कथा पढ़नी है एक बार नहीं पढ़नी है, बहुत बार पढ़नी है वैसे तो हमेशा बहुत सारी कथाएं पढ़नी है पर जब आपको कहीं बोलने जाना है तो एक कथा को तीन चार बार पढ़नी है पढ़ना है उसके बाद अंडरलाइन करना है अब क्या करना है एक नोटबुक लेना है उसमें पॉइंट्स लिखने है जैसे हम ये कथा पढ़ पूतनावद जब नंद महराज घर लोट रहे थे तो उन्होंने वसुदेव द्वारा दी गई इस चेतावनी पर कि गोकूल में कुछ उतपात हो सकता है विचार किया निश्चे ही यह सलाह मैत्रे पूर्ण थी और अस्यत्त नहीं थी अतानंद ने सोचा इसमें अवश्य ह प्रहुपात तत्व ग्यानते रहे तो यदि आपको ये चीज बहुत बड़ा सा पैराग्राफ है उसमें से चोटा सा अगर आप ग्रेजविट हैं पढ़े लिख्ये जादा हैं तो आपको ये पता है नहीं पढ़े लिख्ये हैं उनको थोड़ी दिक्कत होगी तो आप इस को कॉंसाइज फॉर्म में लिखेंगे एक पॉइंट नंद बाबा से मिलने के बाद वसुदेव की सोच फिनिश्ट अब जैसे ये समझें ये आप पढ़ेंगे पहला पॉइंट और कथा आपको बोलनी है आपके पास आप दस पॉइंट लिख के रख लिजे छोटा छोटा अगर लगता है कि आप देख सकते हैं तो ऐसे दस पॉइंट ये लिख लिया दूसरा पॉइंट मंतरियों से मंतरना किया कंस ने कि हम क्या हमें क्या करना चाहिए बच्चों को मारने के लिए तो फिर मंतरियों ने सलाह दिया कि सारे दस दिन के अंदर के बच्चों को मार ड आलो तो यह सरफ इस टॉरी आपको पता है लेकिन अगर स्टार्टिंग पॉइंट भूल गय तो सारी स्टॉरी चली जाएगी तो क्या करना है मन्तरियों से सला में सिर्फ लिए इतना सिर्फ लिखना दूसरा point तीसरा point माल लिजिया आपने देखा कि अब पूतना पूतना में कितने गुण थे पूतना में ये गुण थे कि वो आकाश में उड़ सकती थी उसमें ये गुण थे कि वो बहुत सारा रूप वदल सकती थी असुर थी असुरी प्रविक्ति उनके पास बहुत सारे य गुपती थी यह सारे दोस्त थे कंस के जो अलग-अलग रूप ले सकते थे जितने भी असुनों को भेजा था तो पूतना के गुण दोश पूतना में क्या-क्या कला थी तो आप इतना पॉइंट लिखेंगे उसके पूतना में अगर पांच या दस कलाएं हैं अच्छे बुर पूतना ने पहले से बहुत सारे बच्चों को मारा था पूतना सब जगर ढूंड रहे थी कि कौन-कौन बच्चे दस दिन से नीचे के हैं उन सब को हमको मारना है फिर पूतना बहुत सुंदर स्त्री का रूप लेकर जाती है इतना सुंदर दिखती है कि ये शुदा मात रो पूतना का वर्नन ऐसा कुछ भी जो आपको सही लगे वो आप एक छोटा सा लिख देंगे तीसरा पॉइंट इसके बाद पूतना जब प्रवेश करती है भगवान के घर में जहां पे भगवान लेटे हुए है एक पालने में और माता जो माता उनको बिजी थी तो माता उनको स सीदे भगवान के कक्ष में और जाके दूद पिलाने लग गई तो पूतना का प्रवेश हुआ तो कैसे प्रवेश हुआ क्या क्या स्थिती आई इतना भी लिख सकते हैं छोट असा फिर उसके बाद भगवान को जब वो गोद में लेती है तो भगवान का क्या रियाक्शन ह होता है भगवान देखते हैं कि यह एक असूर है जो मुझे मारने आई है भगवान तो परम भगवान है भगवान कितना शक्ति चाली है यह भी आप जानते हैं भगवान के गुण भी आप लिख सकते हैं कि भगवान चाहे छोटे से बालक हो उनमें तो उतनी ही शक्ति होती परमपुर्शुतन भगवान कृष्ण, तो भगवान ने देखा, असूर आई है और मुझे मारने का इसका विचार है, अब मुझे स्तनपान कराएगी, मुझे मारेगी, सब कुछ पता था, तो भगवान ने आखे बंद कर ली, फिर उसके आचारी उन्हें टिका टिपने की है तो वो सारा चीज को आप एक concise form में छोटा सा लिख सकते हैं इसके बाद फिर आगे माताएं भगवान उसको माता का दर्जा देते हैं तो माताएं साथ प्रकार की होती हैं प्रभुपाद ने लिखा है आपको जरूरी नहीं है कि आप पुरा प्रवचन रट लीजिए प्रभुपाद का आपको इस में से 30%, 20%, 50% जितना परसेंट मन है उतना परसेंट आप पढ़िए जो आपके मन को भाता हो उतना पढ़िए उतना ही याद करिए 10 मिनट, 5 मिनट का आप लेक्चर दीजिए, कहीं भी बोलिए किसी के सामने घर में बच्चों के सामने बोलिए तो ऐसे करके आप कथा को 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे पॉइंट्स बना लेंगे और यदि आपको बड़ा प्रवचन देना है तो आप पॉइंट्स देख करके सारी बात यादा जाएगी, दे सकते हैं यदि आपको किसी दोस्त को बताना है तो भी आपका नोट बुक में यदि पॉइंट्स लिखा हुआ है तो आपके दिमाग में आएगा आगे का पीछे, पीछे का आगे होगा पर आएगा कि हाँ ये पॉइंट भी है, ये पॉइंट भी ये भूल गई मैं, ये तो पहले बोलना था, ये भी आगया तो ऐसे करके आपके पास आठ दस पॉइंट जो किसी भी कथा कि आठ दस पॉइंट है वो सारे पॉइंट्स एक नोट बुक में लिखेंगे आप ठीक है, और फिर वो जब आप किसी को नहीं भी कथा सुना रहे हैं तो meditate upon that कि मैंने पूतना वद पढ़ा था, उसमें कितने पॉइंट्स थे और उसमें से कितने पॉइंट्स मुझे याद है, कौन भूल गई और जो याद है उसमें एक पॉइंट को हम कितना बड़ा बना सकते हैं कितना enlarge कर सकते हैं बहुत आसानी से आप कर पाईएगा ये तो मैंने आपको तरीका बताया कि ऐसे ऐसे करना है और आपको ये कथा याद हो जैएगी फिर वो कथा जब आप पूरी बता देंगे तो कथा से क्या शिक्षा मिलती है ये भी बताना है आपको ठीक है ना? प्रभुपात तो शिक्षा दिये हैं शिमत भागवतं में भी जितनी कथा हैं उसमें प्रोपाश शिक्षा दिया है कृष्णा बुख में जितनी कथा हैं उसमें प्रोपाश शिक्षा दिया है तो इस प्रकार आप शिक्षा भी और कथा भी दोनों का मिश्रण बना के आदा घंटा, दस मिनाट, पंदरा मिनाट, एक घंटा बनाएंगे और आपको यहाँ पे वो कथा सुनानी है मेरे सामने मेरे सामने आप सुनाएंगे यह कथा को धीरे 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 आपको कथाएं याद होने लग जाएंगी तो आज मैं आपको पूतना वद नहीं बोल नहीं हूँ, आप कोई भी कथा, आज तक जो भगवान की कथा सुने हैं, यहाँ पर पांच मिनट, छे मिनट, दो मिनट, तीन मिनट बोलिए, कोई भी भक्त, माइक अन करिए और एक कथा बोलिए